नमस्कार आप देख रहे हैं समाचारवाला की कहाने स्रीज इस स्रीज में आज आपको दिखाएंगे भारत में सरकारी सिक्षा की हकिकत जिस डिजिटल सिक्षा की बात दिल्ली से लेकर पटना तक हो रही है उस डिजिटल शिक्षा की करांती में करांती कहां तक पहुंची है तस्वीर बिहार के पगहा की है केंदर की सरकार और राज की सरकार शिक्षा के क्षितर में करांती लाने की बात करती है और इसी के मद्दे नजर विद्यालियों को स्मार्ट क्लास के जरिए हाइटेक बनाने का दावा सरकारी बाबू करते रहे हैं खास कर करोना काल में ग्रामिन इलाकों के स्कूल को हाइटेक बनाने की कवायत शुरू हो गई है सरकार ये दावा कर रही है कि स्मार्ट क्लास के जड़िये हम उन बच्चों को शिक्षा पहुंचाएंगे जो कतार के आखरी पंक्ती में खड़े हैं लेकिन जो तस्वीर आपकी आँखों के सामने हैं वो सरकारी दावों के पोल खोलने के लिए काफी है आपके मोबाइली स्क्रीन पर जो तस्वीर दिख रही है वो बिहार के बगहा की है बगहा के गोरी बेलवा टोला में संचालित हो रही राजकिय प्रात्मिक बिद्याले की ये तस्वीर बताती है जिसे हम आज डिजिटल यूग कह रहे हैं वहां बच्चे किस तरह से ग्रामने लाकों में खुले आसमान और पेड़ के नीचे सड़क पर बैठ कर पढ़ने को मजबूर है आदिवासी बहुल गोरी बेलवा गाउं जंगल के किनारे बसा है लिहाजा ग्रामिन अपने बच्चों को गाउं से दूर विद्यालियों में नहीं भेजना चाते ग्रामिनों ने 20 साल पहले चंदा एकठा कर जमीन खरी दी और फिर उसे राजपाल के नाम पर डोनेट कर दिया ताकि उनके गाउं में ही स्कूल की बुनियाद खरी हो सके बच्चों को दूर दराज स्कूली शिक्षा के लिए नहीं जाना परे बाप जोदिस के शिक्षा विवाग के उदासिंता के कारण इस विद्याले के लिए अब तक भवन नहीं हो पाया लिहाजा बच्चे धूप हो या बरसात खुले आसमान के नीचे पढ़ने को मजबूर है इस विद्याले में भवन के नाम पर एक टूटी फूटी जोपरी है जो विद्याले का दफ्तर है लेकिन बरसात में कागजी दस्तावेज या समान ना भींगे इस वज़े से शिक्षक सिक्षिका एटेंडेंस रजिस्टर या या तो किसी अभिवावक के घर रखते हैं आत आपने साथ लेकर जाते हैं जोपरी बनाएं इसी हो रखते हैं बिहार के मुखमंतरी नितीश कुमार के पसंदिदा जगहों में से एक बालमिकी नगर और बालमिकी नगर की ये तस्बीर ये बताती है कि जिस डिजिटल स्कूल और डिजिटल करांथी लाने की बात केंदर की सरकार से लेकर राज की सरकार कर रही है दरसल उसकी हकिकत क्या है ग्रामिन इलाकों की ये तस्बीर सिर्फ एक गाउं तक सिमित नहीं है भारत के किसी भी राज्य के किसी भी ग्रामिन इलाके में आप चले जाओ आपको इस तरह की तस्वीर देखने को मिल जाएगी सरकारी स्कूलों की ये विवस्था ये बताती है कि जिनके पास पैसे नहीं है जो गरीब हैं उनके बच्चे कमोबेस इसी हालात में सिक्षागरन करने को मजबूर है भले ही राची पतना जैसे बड़े बड़े शहरों में होडिंग के जरिये ये बताने की कोशिश सरकार करती हो कि देश में डिजिटल करांती आ गई है अकिकत आपकी आँखों के सामने है